गाइज अगर आप लोग मॉडर्न एरा में website बनाने की सोच रहे हैं तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सी technology आप लोगों को यूज करनी चाहिए और किस आधार पे आप लोगों को अपनी अगली website के लिए technology को शॉर्टलिस्ट करना चाहिए। तो मैं आप लोगों से कहूंगा कि आपको सबसे सिंपल technology अपने यूज केस के लिए सिलेक्ट करनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग एक स्टैटिक website बना रहे हैं बिजनेस के लिए अपने, तो आप लोग विक्स का प्रयोग कर सकते हैं, आप लोग एक ऑनलाइन website builder का प्रयोग कर सकते हैं, एज लॉन्ग एज आपका काम सिर्फ इतना है कि आपको अपनी बिजनेस को ऑनलाइन लेकर जाना है, एक ऑनलाइन प्रेजेंस बनानी है। लेकिन ये जो मैंने आप लोगों को टेक्निक बताई ये सिर्फ लागू तब होती है जब आपको एक सिंपल website बनानी है। अगर आपको थोड़ी सी भी कॉम्प्लिकेटेड website बनानी है ना, तब आप लोग विक्स का प्रयोग नहीं कर सकते, किसी भी तरह का ऑनलाइन बिल्डर का प्रयोग नहीं कर सकते, क्योंकि फिर आप लोगों को उसी हिसाब से फीचर्स चाहिए होते हैं अपनी website के लिए। तो Thumb Rule ये है कि क्या आपकी website ही आपका प्रोडक्ट है। अगर आप लोग अपने website के थ्रू एक SaaS बना रहे हो, यानी कि सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस बना रहे हो, तब आप लोग ये चीज नहीं कर सकते, बिल्डर वगैरह यूज नहीं कर सकते आप लोग। तब आपको चाहिए होता है एक अच्छा यूजर एक्सपीरियंस, और उसके लिए आप लोग यूज करोगे रिएक्ट को या नेक्स्ट.js को, क्योंकि वो लाती है इंटरैक्टिविटी आप लोगों की website पे। कभी-कभी आप लोगों को बड़े कॉम्प्लेक्स बैकएंड्स बनाने पड़ेंगे, आपको अलग-अलग टेबल्स बनानी पड़ेंगी डेटाबेस में। मान लो आपको यूजर का डेटा स्टोर करना है, आपको अपने कस्टमर का डेटा स्टोर करना है, एडमिन्स का डेटा स्टोर करना है, ये सब काम आपको अगर अलग-अलग करने हैं तो आप लोग को एक बैकएंड मेंटेन करना पड़ेगा जो कि डेटाबेस में डेटा को स्टोर कराएगा। ऐसे में आप लोग एपराइट का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि एक बैकएंड एज अ सर्विस है, या फिर आप लोग स्ट्रैपी, सैनिटी जैसे सीएमएस का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह के सीएमएस को प्रयोग करने का फायदा यह होता है कि आपको बिल्कुल भी बैकएंड का कोड लिखने की जरूरत नहीं है, और अगर आप लोग के पास एक्सपर्टीज नहीं है, there is a good chance कि आप लोग गलत कोड लिखोगे, खराब कोड लिखोगे, जो कि फ्यूचर में आप लोगों के बिजनेस को खराब करेगा। इससे अच्छा आप लोग एपराइट, सैनिटी और स्ट्रैपी जैसे सीएमएस का प्रयोग कर लो। लेकिन अगर फॉर सम रीजन आप लोगों को ग्रैनुलर control चाहिए अपनी website पे, तो आप लोग को मोंगोडीबी और एक्सप्रेस का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। अगर आप लोग नेक्स्ट.js का प्रयोग कर रहे हो तो आपको रिएक्ट और एक्सप्रेस को अलग-अलग यूज करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट.js ये चीज इनबिल्ट आप लोगों को प्रदान कराता है एपीआईज के थ्रू। सर्वर एक्शंस जैसी चीजें होती हैं नेक्स्ट.js में, जो कि आप लोग मेरे कोर्स के थ्रू पढ़ सकते हो। बट कुल मिला के मैं आप लोगों से बस ये कहना चाहता हूं कि आप लोग अगर एक ऐसा प्रोडक्ट बना रहे हो जो कि आपकी website पर ही डिपेंडेंट है, यानी कि बेसिकली आप technology को सेल कर रहे हो, अब आप लोग इस्तेमाल करोगे रिएक्ट का, नेक्स्ट.js का। और अगर आप लोग की जो website है वो काफी डेटाबेस इंटेंसिव है और आपको ग्रैनुलर control चाहिए डेटाबेस का, तब आप लोग एपराइट का इस्तेमाल नहीं करोगे, लेकिन आप लोग डेटाबेस को डायरेक्टली यूज कर सकते हो। मोंगोडीबी जैसे डेटाबेस को अपनी website के साथ सीमलेसली इंटीग्रेट कर सकते हो। अगर आपको ग्रैनुलर control चाहिए डेटा पर, अगर आपको पता नहीं है कि कितना डेटा आप फ्यूचर में यूज करोगे, अगर आप टन्स ऑफ डेटा यूज कर रहे हो, स्टोर कर रहे हो, तब आपको अलग से डेटाबेस लगाना पड़ेगा जिसपे बहुत कम वर्कलोड हो, आपको ज्यादा डेटाबेस इंटेंसिव टास्क नहीं कराना है, Appwrite should be good to go. अब अगर आप लोग एक्सप्रेस का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर नेक्स्ट.js का ही इस्तेमाल कर रहे हैं, तब आप लोग NPM Packages का इस्तेमाल करोगे।
And you should be very careful with the NPM packages you are using. उसका रीजन मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कभी-कभी NPM packages बड़ी बुरी तरह लिखे जाते हैं, यानी कि बैड कोड होता है उसमें और वो डेप्रिकेट भी हो जाते हैं और टाइम टू टाइम कभी-कभी वो काम करना भी बंद कर देते हैं। ऐसे में आपको बहुत केयरफुल रहना है अपने NPM packages के साथ, क्योंकि अगर आपके अच्छे कोड में एक NPM package bad code लेकर आ रहा है, you don't want that. अब मैं कुछ स्टैक्स को लिस्ट करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि कब आप लोग को उनका इस्तेमाल करना है और कब नहीं करना है। अब मैं आप लोग को बताता हूं कि PHP आप लोगों को कब इस्तेमाल करना है। अगर आप लोग एक ऐसी website बना रहे हैं जिसमें कि एक फॉर्म है आप लोगों के पास और यही आप लोगों का एकमात्र ऐसी चीज है जो कि बैकएंड में आपको यूज करनी है, यानी कि आप लोग को डेटा को भेजना है डेटाबेस के अंदर थ्रू अ फॉर्म और बाकी आपकी website एकदम स्टैटिक है या बनी हुई है थ्रू बूटस्ट्रैप, टेलविंड, CSS, तब आप लोग PHP का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि सबसे पहले तो PHP आप लोगों को प्री इंस्टॉल मिल जाती है almost all the web hostings पर, और उसी के साथ साथ आप लोगों को बहुत ही इजीली कोडिंग सिंगल फाइल में करने के लिए मिलती है। सिंपली अपनी फाइल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करो और आपकी website होस्ट हो जाती है। टॉकिंग अबाउट होस्टिंग, मैं बात करना चाहूंगा xCloud की, जो कि एक कमाल की होस्टिंग है और आप लोग डिस्काउंटेड प्राइस में प्राप्त कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के थ्रू। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक्सहोस्ट के बारे में थोड़ा और बताता हूँ। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में। सो गाइस, एक्सहोस्ट को यूज करने की एक सबसे बड़ी खासियत ये है कि आप लोगों को डॉलर जीरो से स्टार्ट करने को मिलता है, यानी कि अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी एक सर्वर है तो आप इसके इनिशियल फीचर्ड अनलॉक पा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप लोग WordPress पे अपनी website बना रहे हैं then this is the best hosting out there, क्योंकि इसमें WordPress फोकस्ड फीचर्स हैं बहुत सारे, जैसे कि optimize deployment, easy migration, one click backup, SSL management आपको मिलता है, जिससे कि आपको HTTPS देखने को मिल जाता है अपनी website में जो भी आप होस्ट करोगे। इनकी डॉक्यूमेंटेशन काफी कमाल की है, आपको बहुत सारी क्विक स्टार्ट गाइड्स देखने को मिल जाती हैं, जिससे कि इजीली आप लोग अपने क्वेश्चन का आंसर प्राप्त कर सकते हैं। xCloud ने पार्टनर किया वल्टर के साथ, जिससे कि आप लोगों को छह महीने के लिए फ्री होस्टिंग मिल जाती है अनलिमिटेड साइट्स। ज्यादा जानकारी के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक का प्रयोग कर सकते हैं और xcloud.host पर आप साइन अप कर सकते हैं। Now let's move back to our topic. अब अगर थोड़ा सा भी AI और ML का इस्तेमाल अगर आप लोग कर रहे हो ना, तो मैं कहूंगा Python को इस्तेमाल करो अपनी website को बनाने के लिए। तीन ऑप्शंस हैं प्राइमरीली, फ्लास्क है, Django है, फास्ट API है। मैं रिकमेंड करूंगा फास्ट API अगर आप लोग ज्यादा ग्रैनुलर control लेना चाहते हैं अपनी एप्लीकेशन का। लेकिन अगर आप लोग यूज करना चाहते हैं ORM का, जो कि आप लोगों को डेटाबेस से कनेक्ट करना आसान बनाता है, तो आप लोग Django का इस्तेमाल करोगे। अगर आप लोग अपने आप को पाते हो कि कई बार आप डेटाबेस को हिट कर रहे हो, डेटाबेस से जो ऑपरेशंस हैं वो बहुत ज्यादा हो रहे हैं कि कभी यूजर को आप सेव कर रहे हो, कभी एडिट कर रहे हो, कभी कोई चीज डिलीट कर रहे हो, जब ये सारी चीजें आपकी बहुत ज्यादा है एंड आपकी जो एप्लीकेशन है वो डेटा इंटेंसिव है, किसी ना किसी तरह की डेटा प्रोसेसिंग कर रही है या मशीन लर्निंग APIs का इस्तेमाल करेगी, तो आप लोग Python में रहते हुए Django का इस्तेमाल करोगे, क्योंकि Django में एक बहुत बढ़िया ORM होता है। Otherwise I recommend fast API. Python Flask भी एक बहुत अच्छी चॉइस है अगर आपके पास एक गुड रीजन है उसको यूज करने का। फॉर एग्जाम्पल, अगर फ्लास्क का कोई एक पर्टिकुलर पैकेज अवेलेबल है आपके यूज केस के लिए, तो बिल्कुल भी हेजिटेट मत करो, फ्लास्क को यूज कर सकते हो। अब अगर आप लोग यूजर एक्सपीरियंस बेहतर चाहते हो और आप चाहते हो कि जो पेज लोड हो वो बहुत फास्ट हो आपकी एप्लीकेशन में, तब आप लोग जाओ रिएक्ट की तरफ और नेक्स्ट जेएस की तरफ। तो नेक्स्ट जेएस मैं रिकमेंड आप लोगों को करूंगा रिएक्ट को प्रयोग करने के लिए। नेक्स्ट जेएस एक रिएक्ट का फ्रेमवर्क है, कोई ज्यादा बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है नेक्स्ट जेएस सीखने में। आप लोग नेक्स्ट जेएस को रिएक्ट सीखने के बाद इस्तेमाल कर सकते हो और आप लोगों को पता चलेगा रिएक्ट लिखना नेक्स्ट जेएस की सहायता से कितना सिंपल हो जाता है। अब अगर आप लोग चाहते हो कि बैकएंड ना लिखो आप, तो मैंने जैसे कि आपको बताया आप एपराइट जैसी बैकएंड एज अ सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हो। एपराइट आप लोग की बैकएंड की हैवी लिफ्टिंग करेगा, सिर्फ फ्रंट एंड आप लोग लिखो। रिएक्ट में नेक्स्ट जेएस की सहायता से एपराइट को कनेक्ट करके अपनी एप्लीकेशन को बनाना बहुत कन्वीनियंट हो जाता है। आप अगर अच्छा यूजर एक्सपीरियंस देना चाहते हो, अच्छी इंटरएक्टिविटी देना चाहते हो, चाहते हो कि आपका पेज बार बार लोड ना हो जब आप यूजर को कोई भी डेटा सर्व कर रहे हो या कुछ भी इंटरएक्टिव हो रहा है एप्लीकेशन में, आप चाहते हो जल्दी जल्दी लोड हो, इधर चैट मैसेज आ रहा है, इधर नोटिफिकेशन आ रही है बिना पेज लोड हुए, उसके लिए रिएक्ट को हम लोग मेनली यूज करते हैं। और नेक्स्ट जेएस मॉडर्न फ्रेमवर्क है रिएक्ट का। मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि आप नेक्स्ट जेएस का प्रयोग करें। बैकएंड अगर आप लोग ज्यादा ग्रैनुलर कंट्रोल नहीं चाहते हैं बैकएंड में, आई रिकमेंड एपराइट, ईला क्लाउड, फिर हमारे पास एक स्ट्रैपी है, सैनिटी आईओ है, ये सारे हमारे बैकएंड एज अ सर्विस है, सीएमएस है, इनमें से कुछ बहुत बढ़िया और इनको आप लोग प्रयोग में ले सकते हो। कुल मिलाकर आपका बैकएंड जो है वो ये अपनी जिम्मेदारी में ले लेते हैं, आपको बैकएंड स्क्रैच से लिखने की जरूरत नहीं है, सिंपली इनकी एपीआईज और पैकेज का इस्तेमाल करके आप अपने डेटा को स्टोर कर सकते हो इनके क्लाउड पर। अब बात करते हैं वर्डप्रेस की। क्या वर्डप्रेस यूज करना चाहिए? मैं कहूंगा वर्डप्रेस बिल्कुल यूज करना चाहिए। अगर आपका मेन काम है ब्लॉग बनाना, अगर आपका मेन काम है ब्लॉगिंग इनकम जनरेट करना, वर्डप्रेस से अपना ब्लॉग बना लो। चुटकियों में एलिमेंटर का प्रयोग करके, ज्यादा चक्कर में मत पड़ो किसी भी फ्रेमवर्क के, चाहे वो फ्लास्क हो, जेंगो हो, रिएक्ट हो, नेक्स्ट, सब कुछ साइड में फेंक के अपनी प्राइमरी गोल पे फोकस करो जो है आपका कंटेंट। क्योंकि आप कंटेंट लिखने के लिए आ रहे हो मार्केट में। अगर वर्डप्रेस इंस्टॉल करो, ब्लॉग बना लो, एक अच्छा थीम लगाओ, अपनी वेबसाइट को एक अच्छी लुक एंड फील दो। टन्स ऑफ ट्यूटोरियल्स अवेलेबल है, टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स भी, वीडियो ट्यूटोरियल्स भी, आप लोग उनको देखकर अपनी वेबसाइट बना सकते हो। और मैं कहूंगा बिल्कुल भी सोचो मत, वर्डप्रेस ही प्रयोग में लो अगर आप लोग ब्लॉग बनाना चाहते हो, क्योंकि प्लगइन्स बहुत बढ़िया है। हाँ, प्लगइन ब्लोट कभी कभी हो जाता है, वर्डप्रेस के प्रोज एंड कॉन्स है, मैंने उस पर भी वीडियो बनाया हुआ है, वो भी देख सकते हो आप लोग। मतलब why would you use a sledgehammer to kill a mosquito. अगर आपका काम कंटेंट है, अगर आप चाहते हो कि ब्लॉग से पैसे कमाना है, तो आप लोग यूज करो वर्डप्रेस का। अब कुछ अदर टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करना चाहूंगा कि क्या आपको यूज भी करनी चाहिए टेक्नोलॉजीज या नहीं। सबसे पहले व्यू जेएस और एंगुलर। एंगुलर एक टाइपस्क्रिप्ट बेस्ड फ्रेमवर्क है, मैं पर्सनली कभी यूज नहीं करूंगा, I mean in near future नहीं करूंगा, फ्यूचर में तो कुछ नहीं पता हम लोग क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, but Vue JS and Angular से बेटर मुझे रिएक्ट विद नेक्स्ट जेएस लगती है। बट अगर आपके पास एक गुड रीजन है व्यू यूज करने का, एंगुलर यूज करने का, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में व्यू में ही बनी हुई है ऐप्स या एंगुलर में ही बनी हुई है ऐप्स, तो आपको मेरा ये बताने का कोई मतलब नहीं है या कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको इस बात से। मैं कहूंगा कि यार नेक्स्ट जेएस कर लो, रिएक्ट कर लो, व्यू जेएस एक कमाल का फ्रेमवर्क है, एंगुलर भी एक बहुत बढ़िया फ्रेमवर्क है, कॉन्स्टेंटली इवॉल्व होने वाला फ्रेमवर्क है, ये हमें मानना पड़ेगा। लेकिन कहीं ना कहीं जो प्रेफरेंस है मार्केट की और जो ईज ऑफ यूज है वो रिएक्ट की तरफ जा रही है मार्केट। तो अगर आपके पास कोई रीजन नहीं है एंगुलर और व्यू को यूज करने का, तो मत जाना एंगुलर व्यू की तरफ। अब ASP.NET की बात करूंगा, पहले बहुत ऐप्स बनती थी ASP.NET में, मतलब Mostly web application ASP.NET को यूज करके बनाना मॉडर्न माना जाता था, लेकिन आज की तारीख में मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। लेकिन अगर आप लोग विंडोज बेस्ड सिस्टम्स यूज कर रहे हैं, जैसे कि आप एज्योर क्लाउड यूज कर रहे हैं या फिर आपका जो होस्टिंग है प्राइमरीली वो विंडोज बेस्ड होस्टिंग आप लोग यूज कर रहे हो, तो हाँ मैं कहूंगा कि आप लोग यूज कर सकते हो ASP.NET का। अदरवाइज मुझे नहीं लगता आपको ASP.NET modern applications के लिए यूज करना चाहिए अनटिल एंड अनलेस आपके पास एक गुड रीजन नहीं है करने का, क्योंकि अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन में यूज हो रहा है तो आप बिल्कुल यूज करोगे ASP.NET। अब बात करूंगा Django REST Framework की। अगर आप लोग पाइथन APIs बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि अपने किसी एग्जिस्टिंग सिस्टम में थ्रू APIs डेटा साइंस को, मशीन लर्निंग्स को यूज करने वाली APIs बनाना चाहते हैं अगर आप, तब आप Django REST Framework का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बेसिकली CRUD APIs बनाने के लिए यूज होता है और आप लोग इसमें Django जैसा सिंटैक्स लिखते हो। काफी कमाल का फ्रेमवर्क है, इसकी डॉक्यूमेंटेशन काफी बढ़िया है, आप लोग इसको भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप लोग यूज कर रहे हो ASP जैसी टेक्नोलॉजी, एंगुलर व्यू जैसी टेक्नोलॉजी और आप चाहते हो पाइथन की डेटा साइंस, मशीन लर्निंग वाली पावर का इस्तेमाल करना, तब एक बहुत अच्छी चॉइस है आप लोगों के लिए APIs बनाने के लिए Django REST Framework. But again थोड़ी बहुत कॉम्प्लेक्सिटी आपके प्रोजेक्ट में होनी चाहिए तभी रिकमेंड करूंगा ये मैं आपको, अदरवाइज आप लोगों को जरूरत नहीं है छोटी मोटी कोई चीज करने के लिए। अगर आपको चार नंबर्स का एवरेज निकालना है ऑब्वियसली उसकी कोई Django REST API नहीं बनेगी। Last but not the least, Ruby on Rails एक अच्छा फ्रेमवर्क माना जाता था पहले, आज की तारीख में भी लोग बहुत अप्रिशिएट करते हैं, कॉन्स्टेंटली अपडेट होता जा रहा है। आप इसकी वेबसाइट खोल के देखोगे तो इसमें अपडेट्स बहुत बढ़िया और तेजी के साथ आते हैं, सिक्योरिटी अपडेट से लेके जो प्रेफरेंस वाले अपडेट्स है यूजर के वो सब ये लोग देते रहते हैं। बट कहीं ना कहीं ये टेक्नोलॉजी थोड़ी सी पीछे रह गई है in compare to React, Next.js, even Angular भी मैं कहूंगा ज्यादा यूज हो रहा है in comparison to Ruby on Rails. और प्राइमरीली रूबी लैंग्वेज का आप लोग प्रयोग करोगे अगर आप लोग रूबी ऑन रेल्स में अपनी ऐप को बनाओगे तो हाँ कहीं ना कहीं जो स्ट्रक्चर है फाइल का और एक प्रोटोटाइप डेवलपमेंट जो है वो काफी तेज हो जाता है इससे। बट कहीं ना कहीं मुझसे अगर आप लोग पूछोगे तो हाँ मैं इसको यूज नहीं करूंगा अनटिल अनलेस मेरे पास एक गुड रीजन ना हो इसको यूज करने का। तो that was about some of the technologies कि आपको कोई टेक्नोलॉजी यूज करनी चाहिए किस प्रोजेक्ट के लिए और किस प्रोजेक्ट के लिए आपको क्या यूज नहीं करना चाहिए। आई होप इस चीज का बहुत अच्छा आइडिया आप लोगों को लग गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपके क्या थॉट्स हैं इस बारे में कि कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फ्रेमवर्क को यूज करके एक पर्टिकुलर वेब एप्लीकेशन बनानी चाहिए। मुझे अपने थॉट जरूर देना, मुझे भी आप लोगों से सीखने को काफी कुछ मिलता है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.